CLASS9 के एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 के दो पार्ट्स हैं, दोनों को इसी वीडियो में सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन में कह रहा है factorise each of the following. जो दो प्रॉब्लम्स दी गई हैं उन दोनों को हमें फैक्टराइज करना है। सो फर्स्ट है 27y cube plus 125 z cube. इस पर हम कौन सी आइडेंटिटी अप्लाई कर सकते हैं जो हमने क्वेश्चन नंबर 9 में शो किया था। क्वेश्चन नंबर 9 के फर्स्ट पार्ट में जो हमने शो किया था वो क्या था, x cube plus y cube equals to bracket x plus y whole multiple में x square minus x y plus y square. इसको हम अप्लाई कर सकते हैं। ये किस फॉर्म में दिया गया है, इस फॉर्म में। इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख देंगे, वही हो जाएंगे हमारे factors. So 27 y cube, 27 y cube, cube को हम लिख सकते हैं थ्री वाई क्यूब, ठीक है। अगर हम 3 की क्यूब करेंगे तो वो हो जाएगा 27। सो हमने 27 को लिख दिया 3 की क्यूब। इसी तरह से 125 जेड क्यूब को हम लिख सकते हैं 5z cube. सो ये किस फॉर्म में हो गया, x की क्यूब प्लस y की क्यूब की फॉर्म में। x है हमारा थ्री वाई और फाइव जेड जो है ये y। अब इसको इस फॉर्म में लिखेंगे। सो, सबसे पहले क्या है, bracket x plus y. So x है हमारा थ्री वाई और प्लस में y है हमारा फाइव जेड, ठीक है। ये x है, ये y, तो इनमें x plus y। आगे है x square minus x y. X square यानी कि थ्री वाई का स्क्वायर, थ्री वाई का बड़ा ब्रैकेट लगा लेते हैं यहाँ पर, थ्री वाई का स्क्वायर माइनस में एक्स वाई यानी कि थ्री वाई मल्टीप्लाई में five z. So three y और फाइव जेड। उसके बाद है प्लस में वाई का स्क्वायर, वाई की वैल्यू है five z, so five z का स्क्वायर, ब्रैकेट क्लोज। एक स्टेप में और हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। First bracket as it is आएगा, थ्री वाई प्लस में फाइव जेड, ये एज it is. Second में थ्री वाई का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर होगा नाइन और वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद minus sign as it is, three five ज़ा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और वेरिएबल है वाई और जेड, सो फिफ्टीन वाई जेड हो जाएगा। आगे प्लस का साइन एज it is और फाइव का स्क्वायर, फाइव जेड का स्क्वायर क्या होगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और जेड का स्क्वायर जेड स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। अब देखते हैं सेकंड। सेकंड में हमें दिया है sixty four m cube minus three hundred forty three n cube. So इसके लिए हम आइडेंटिटी का यूज करेंगे जो हमने नाइन के क्वेश्चन नंबर 9 के सेकंड पार्ट में प्रूव किया था, वेरीफाई किया था। सो, हमने क्या वेरीफाई किया था, x cube minus y cube equals to x minus y bracket x square plus x y plus में वाई स्क्वायर। इसी आइडेंटिटी का यूज करेंगे।
सो 64 एम क्यूब को हम क्या लिख सकते हैं, 64 एम क्यूब को हम लिख सकते हैं 4 एम क्यूब, ठीक है, क्योंकि 4 की क्यूब क्या होता है, 4 की क्यूब जो है वो 64 होता है, ठीक है। इसी तरह से माइनस 343, 343 किसका क्यूब होता है, 7 का, तो seven N, 343 N cube को हम लिख देंगे सेवन एन क्यूब, ठीक है। ये किस फॉर्म में आ गया है, एक्स की क्यूब और माइनस वाई की क्यूब। सो एक्स की क्यूब माइनस वाई की क्यूब को हम एक्सपेंडेड इस फॉर्म में लिख देंगे तो हमारा फैक्टर्स हो जाएंगे, ठीक है। सो सबसे पहले क्या है, एक्स माइनस वाई, तो एक्स है हमारा फोर एम, वाई है seven N, so four M minus में सेवन एन, उसके बाद क्या है एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर यानी कि फोर एम का स्क्वायर, ठीक है, ये हमारी एक्स की वैल्यू है और ये वाई की वैल्यू, तो फोर एम का स्क्वायर प्लस में एक्स वाई, तो एक्स फोर एम मल्टीप्लाई में सेवन एन, तो फोर एम और सेवन एन प्लस में वाई स्क्वायर, वाई क्या है सेवन एन, तो सेवन एन का स्क्वायर। सोल्व करेंगे इसे, ये फर्स्ट एज इट इज आ जाएगा four M minus seven N as it is, उसके बाद फोर एम स्क्वायर, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, एम का स्क्वायर एम स्क्वायर ही रहेगा, ठीक है, और प्लस में फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट और एम एन इसके साथ ही रहेंगे वेरिएबल्स, ठीक है। अब सेवन का, सेवन का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा फोर्टी नाइन और N square as it is. ये हो जाएगा हमारा सेकंड के फैक्टर्स, ठीक है। जो हमने क्वेश्चन नंबर 9 में फर्स्ट और सेकंड पार्ट को प्रूव किया था, उसी आइडेंटिटी का यूज करते हुए हमें क्वेश्चन नंबर 10 को सोल्व करना है, ठीक है।